प्रदेश अद्यक्षरा के शर्मा ने सोलन में पतरकार वारता करते हुए कहा की किसान मौर्चा जहां एक और किसानों के मुद्धों को उठा रहा है उन्हें राहत-परदान करने के लिए हर संबध प्रयास भी किये जा रही है तो वहीं दूसरी ओर आने वाले उप चुनाव के लिए रन्निती भी बनाई जा रही है समूचे परदेश में बैठकों का दौर चल रहा है उनने कहा कि कारेकरताओं को आने वाले चुनावों के प्रती भी चार्ज किया जा रहा है और उन्हें महतपूर जिम्मेदारियें भी सौपी जा रही है रकेश शर्मा ने कहा कि इन प्रत्रों में निश्चित तोर पर भाजपा जीत खासिल करेगि और किसान मुर्चा उस जीत में एहम भूमी का भी निभाएगा पत्रकार वारता के दुरान भाजपा नेता राज57 कश्य भी मौझू रहे भाजपा किसान मँर्चा के अध्यक्स PROFESSOR रकेश शर्मा ने कहा कि भ परकी में भी निकट भविश्य में उपचुनावें इन उपचुनावों में किसान मुर्चा एहम भूमी का निवाएगा और भाजपा रिकॉर्ड मतों से जीतेगी। उनने का कि समूचे परदेश में बैटकों का दौर चल रहा है जहां एक और किसानों की समस्याओं का हल किया जा रहा है सरकारी योजनाओं का वे लाव ले सकें इसके लिए उन्हें जागरू भी किया जा रहा है वहीं भाजपा की जीत को सुनश्चित करने के लिए किसान मुर न्यूक्त करके इस सारी प्रक्रिय को लेकर आज सोलन जिला की बैठक भी इसी संधर्म में हैं इस जिला में भी एक विदानसाबा का अरकी विदानसाबा का उपचुनाब है उसको लेकर आज बिस्तरित योजना हमारे कारे करता कहां कहां काम में लगेंगे और किशान मोर्चा जितना हमारी केंदर और परदेश की सरकार ने जो लाब हमारे किसानों को दिया है योजनाओं का उसको लेकर भी हम जन समपर करेंगे और भारती जनता पार्टी इन उप चनाबों में जीत हासिल करें तीनों विधान सबा और एक लोग सबा में इसको लेकर पूरे परदेश के अंदर हमारा बैठकों का दोर जारी है और संगठन की सारी कंप्लीट योजना बनाई जा रही कि किसानों के हितों की जो बाते हैं और जो मुद्दे उनके थे उनको लेकर हमने समधान भी किया है और गाओं गाओं में जाकर उस सारे बिशियों को लेकर हम चुनाब में किसान मोर्चा गरनी भूमी का निवाएगा